बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस उम्मीद के साथ आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं नेचुरोपैथ dr. bilquis. आज हम बात कर रहे हैं दही पर। दही किस वक्त खाना चाहिए, दही कब आपके लिए दवा बनती है और कब दही आपके लिए ज़हमत बन सकती है, किन चीज़ों के साथ दही आपके लिए अच्छा है, किन चीज़ों के साथ दही आपके लिए अच्छा नहीं है। दही की ब्यूटी की बहुत सारी मैंने चीज़ें बताई है। मैं ख़ुद एक अदरक और दही का इस्तेमाल अपने चेहरे पे मैंने आपको वीडियो बताई थी, बहुत ही ज़बरदस्त है। स्किन टोनअप के लिए अगर पिगमेंटेशन है उसके लिए बहुत ज़बरदस्त है। आज मैं आपको बनाना बता रही हूँ TURKISH, जो आ, आ, हम जब टर्की जाके पीते हैं या मैं चित्राल की हूँ तो हमारे यहाँ भी इसी तरह लस्सी बनती है। तो TURKISH LASSI बहुत ज़बरदस्त सी, नाम उसको वो कुछ भी दें, लेकिन आज आपको मैं बनाना बताऊंगी, आप आराम से बना सकते हैं। उसमें थोड़ा सा नमक ज़्यादा होता है तो पिंक सॉल्ट डालिएगा। अच्छा, तो लस्सी बनाते बनाते मैं आपको इसके कुछ फ़ायदे कुछ नुकसानात बताना शुरू कर देती हूँ। वैसे दही में प्री एंड प्रोबायोटिक बहुत होते हैं, ये आपके निज़ाम हज़म के लिए बहुत ज़बरदस्त है। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर दही को सुबह खाली पेट पी लिया जाए तो ये ऐसे ही आपकी बॉडी को, मैं आपको मिसाल दे के समझा रही हूँ, जैसे मेरे एक उस्ताद थे, वो इल्म बहुत रखते थे मगर तालीम उन्होंने हासिल नहीं की थी। उन्होंने मुझे बताया था, बेटा दही अगर सुबह खाली पेट एक कप खा ली जाए तो, और वो अगर गाय के दूध आ, की बनी हुई दही हो तो वो ऐसे ही काम करता है जैसे गाड़ी में ग्रीस डालते हैं उसकी इंजन को चलाने के लिए। हमारे सारे नसों को खोले, उनके उनके अल्फाज हैं, सारे नसों से सारे उससे गंदगी को निकालने में मदद करता है। यकीन करें जिनको बहुत ज़्यादा तेज़ाबियत होती है, रात को जमाएं दही, सुबह खाली पेट एक कप खा लें, खा के देखिए। कुछ लोग कुछ लोगों को होता है कि शुरू शुरू के दो तीन दिन उनको थोड़ा मुश्किल होता है। अच्छा, दही के फ़ौरन बाद कैफीन वाली चीज़ें नहीं लेना, ठीक है, सही है। तो आप लोगों ने दही के साथ कैफीन वाली चीज़ें नहीं लेना। और दही के बहुत सारे फ़ायदे हैं, बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं ब्यूटी में, हेल्थ में। मैंने अपने उस्ताद की एक बात आपको बता दी, अगर बहुत ज़्यादा आपको ब्लीडिंग हो रही है तो नाक केसर एक चम्मच, दो चम्मच दही, चाहे वो पाइल्स की हो, चाहे ख़वातीन के हार्मोन्स का कोई मसला हो, आप ये वाला टोटका करके देखें, बहुत फ़र्क पड़ता है। तीन दिन कीजिएगा, बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। एक चम्मच नाक केसर, छोटी चम्मच, दो चम्मच, दो बड़े चम्मच दही, इसको मिक्स करके सुबह खाली पेट लेना है। वैसे खाली पेट मैंने आपको दही का इस्तेमाल बता दिया, तो मैं आपको बताती हूँ TURKISH जो है लस्सी कैसे बनती है।
तो उसके लिए हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए नमक। इसमें थोड़ा सा नमक जो है ना ज़्यादा डलेगा। वन फोर्थ टी स्पून नमक है इसमें, एक कप दही है इसमें, एक ग्लास जो है वो दूध डलेगा, एक चम्मच ज़ीरा भुना हुआ, उसके साथ जो है पुदीने के 25 से 30 पत्ते, इसमें पुदीने भी ज़्यादा जाएंगे। और इसके साथ आपने डालना है बर्फ़। पानी आपने नहीं डालना, पानी की जगह आपने डालना है बर्फ़। बर्फ़ आपने क्यूब्स जो है ना पूरी एक ट्रे इसमें डालनी है। उसके बाद आप इसको इतना ब्लेंड करें, इतना ब्लेंड करें कि ऊपर झाग आ जाए। इसकी ब्लेंडिंग भी जो है वो ज़्यादा होगी, ज़्यादा ब्लेंड करना है, पूरा बर्फ़ इसमें मिक्स हो जाए और जो है ना ऊपर पूरा आपको लगेगा झाग आ गया है, तो आपकी मिंट फ्लेवर वाली TURKISH LASSI तैयार हो जाएगी। इस्तेमाल कीजिएगा, हमें भी फीडबैक दीजिएगा क्या आपको पसंद कितना आया। वैसे अगर स्किन ड्राई हो रही हो, बहुत ज़्यादा ड्राई हो रही हो, तो आप बलाई, जो दही की बलाई है उसकी जो है दही की जो क्रीम है उससे आप मसाज करें और थोड़ी देर के लिए धूप में बैठ जाएं, तो उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, आपके मसाम खुलेंगे। उसके बाद आप किसी भी माइल्ड सोप से जो नहा लें, बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। इसको कहते हैं कि दही की बलाई से आप मसाज करें, ख़ासकर बच्चों की, क्योंकि बच्चों की बहुत ज़्यादा ऐसा होता है कि ड्राई स्किन होती है और ड्राई स्किन होती है और उनकी स्किन थोड़ी सी ड्राइनेस की वजह से टैन भी हो रही होती है। तो बजाय दूसरे आप ब्यूटी की चीज़ें लें और उनको ब्यूटी सोप वगैरह इस्तेमाल करें या क्रीम इस्तेमाल करें, तो आप दही की बलाई से उनकी मसाज कीजिए, ड्राइनेस भी ख़त्म होगी और उसके अलावा जो है बड़ा सूद सा हो जाता है। उसके बाद आप कोई भी माइल्ड सोप से नहला दें और बड़े भी कर सकते हैं जहाँ आपको स्किन पे बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो तो। ये छोटी छोटी रेमेडीज़ मैं उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएंगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ इसी तरह अपना प्यार इस चैनल के साथ बरकरार रखें। कल फिर मिलेंगे एक नई रेमेडी के साथ। रमज़ान आ रहे हैं तो हमारी कोशिश है कि हम डेली आपको माह रमज़ान के मुनासबत से आपको चीज़ें बताते रहें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें। अल्लाह हाफिज़।